So hello everyone, welcome to my channel Study With Bishu. तो कैसे हैं आप लोग? तो ये Heredity and Evolution का lecture नंबर थ्री है। तो ये lecture स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने lecture वन एंड टू नहीं देखा है तो वो lecture देख लें, then इस lecture पे आए, तब आपको ये lecture अच्छे से समझ में आएगा। Lecture वन एंड lecture two का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और साथ ही ऊपर आपको आई बटन पे इसका प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जहां से आप लोग इसको चैप्टर को series wise lecture one, lecture two and lecture three और फर्दर जो भी लेक्चर आएंगे उनको सीरीज में देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए यहां से हम लोग आज का लेक्चर अपना स्टार्ट करते हैं। सो lecture स्टार्ट करने से पहले जो भी चीज मैंने पहले पढ़ाया है उसको यहाँ पे एक बार शॉर्ट समराइज यानी कि रिकैप आपको दे देता हूँ, जिससे आप लोग का एक रिवीजन टाइप में भी हो जाएगा और आप लोग रिलेट कर पाओगे। ठीक है, तो हम लोगों ने इस चैप्टर को इंट्रोडक्शन से स्टार्ट किया, जिसमें हम लोगों ने देखा ओवरव्यू की आखिर ये Heredity क्या होता है, एवोल्यूशन क्या होता है, जेनेटिक्स क्या होता है, ये सब टर्मिनोलॉजी को हम लोगों ने समझा। ठीक है, सिर्फ यहाँ पे हम लोगों ने ओवरव्यू लिया। उसके बाद हम लोगों ने इस चैप्टर को मेनली यहाँ से स्टार्ट किया था इस टॉपिक से, accumulation of variation during reproduction, जहां पे हम लोगों ने देखा था कि चाहे कोई भी ऑर्गेनिज्म सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करे या एसेक्सुअली, उसके अंदर वेरिएशन आ ही जाता। अब ये वेरिएशन क्या होता है, तो the difference between the parents and their offspring, the character difference. जैसे कि मान लो आपका ये जो पेरेंट है, ठीक है, पेरेंट का जो आई है वो रेड कलर का है, ठीक है जी, इतना समझ में आया, और पेरेंट का जो हेयर है वो ब्लू कलर का है। ठीक, अब क्या होता है ये रिप्रोडक्शन करते हैं और इनका बेबी प्रोड्यूस होता है, जिसका आई का कलर तो होता है रेड, इनके सेम पेरेंट की तरह, वही जो इसका बेबी का जो हेयर का कलर है वो क्या होता है, ब्लू के जगह जो है क्या हो जाता है, ब्लैक। तो ये क्या हुआ, पेरेंट से उसके बेबी में या उसके ऑफस्प्रिंग में कैरेक्टर, ये जो कैरेक्टर है, ट्रेट है, इसका डिफरेंस आ गया। So difference of character from their parents to offspring, या फिर पेरेंट्स या ऑफस्प्रिंग में जो भी कैरेक्टर का डिफरेंस हो उसी को बेसिकली हम लोग बोलते हैं वेरिएशन। ठीक है, तो वहां पे हम लोगों ने ये भी एक चीज समझा था, मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक, कि आखिर ये वेरिएशन क्रिएट क्यों होता है। तो इसका दो रीजन है, पहला तो ये बेसिस होता है इवोल्यूशन का, और दूसरा क्या इसका इंपॉर्टेंस था, मैंने बताया था एकदम अच्छे से कि ये उस ऑर्गेनिज्म को जिसमें वेरिएशन आता है उसको कैपेसिटी प्रोवाइड करता है कि वो चेंजिंग इन्वायरमेंट में सर्वाइव कर पाए। और वहां पे मैंने बहुत सारा एग्जांपल भी समझाया था। ठीक है, तो बेसिकली ये चीज हम लोगों ने पढ़ा। उसके बाद फाइनली हम लोगों ने नेक्स्ट टॉपिक यानी कि Heredity को शुरू किया इस चैप्टर के, जिसमें हम लोगों ने देखा Heredity क्या होता है। तो क्या होता है, तो it is the passing of character from parents to their offspring, यानी कि कैरेक्टर का पास होना पेरेंट्स से उसके ऑफस्प्रिंग में, उसके नेक्स्ट जनरेशन में, उसके बेबी में, उसी को हम लोग Heredity कहते हैं। जिसके अंदर हम लोगों ने और पढ़ा था कि एक्वायर्ड Traits क्या होता है, इनहेरिटेड Traits क्या होता है। उसके बाद हम लोगों ने फर्दर पढ़ा था rule for the inheritance of Traits, जिसमें हम लोगों ने मेंडल साहब का कंट्रीब्यूशन देखा।
अब यहाँ तो हम लोगों ने Heredity को समझ लिया था कि हाँ ये क्या होता है, कैरेक्टर का पासिंग। अब यहाँ पर हम लोग को समझना था किस रूल के अकॉर्डिंग जो है ये जो कैरेक्टर है या ट्रेट है ये पेरेंट से उसके ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर होता है, जिसमें हम लोगों ने मेंडल साहब के बारे में थोड़ा सा पढ़ा। उसके बाद ये चीज को जानने के लिए मेंडल साहब ने कुछ एक्सपेरिमेंट किया था, उसको हम लोगों ने पढ़ा था, यानी कि Mendel experiment on garden pea plant. उसमें हम लोगों ने देखा था मेंडल साहब ने आखिर गार्डन पी प्लांट को ही क्यों चूज किया था एज ए एक्सपेरिमेंट मटेरियल, वो सारा चीज हम लोगों ने देखा। उसके बाद हम लोगों ने इनका मेन एक्सपेरिमेंट जो था, जो कि मोनो Dihybrid Cross और Dihybrid Cross था, वो पढ़ने से पहले हम लोगों ने कुछ टर्म्स को समझा था जो कि हेल्प करता है हम लोग को जेनेटिक्स को समझने में और इस ये दोनों इनका जो एक्सपेरिमेंट था उसको समझने में, ठीक। तो पिछले lecture में हम लोगों ने मोनो Dihybrid Cross तक अच्छे से उनके एक्सपेरिमेंट को पढ़ लिया था, ठीक। अब आज के lecture में क्या पढ़ेंगे उसको चलिए हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। So topics cover in this lecture. तो आखिर आज के lecture में हम लोग क्या क्या चीज समझेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग मेंडल साहब का दूसरा एक्सपेरिमेंट जो कि Dihybrid Cross था उसको पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे इसके अकॉर्डिंग मेंडल साहब ने कुछ इसके बेसिस पे Dihybrid Cross experiment के बेसिस पे कुछ लॉ दिया था उसको पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग एक नया यहाँ पर टर्म को समझेंगे, नया एक कॉन्सेप्ट समझेंगे कि ये अभी तक तो हम लोग समझ लिए कि हाँ ये ऐसे Traits जाता है, अब जानने के बाद ऑफस्प्रिंग में पेरेंट्स से वो कैसे एक्सप्रेस होता है उसको हम लोग एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। उसके बाद फाइनली इसका ये मतलब कि Heredity का लास्ट हम लोग दो एक्सपेरिमेंट करेंगे, एक्टिविटी 9.1 एंड 9.2। अब यहाँ पे मैं एक चीज आपको क्लियर कर दूं, मैं ये एक्टिविटी 9.1 और 9.2 बीच lecture में नहीं कराया, क्योंकि आपको ये चैप्टर जो था थोड़ा सा मतलब कि टर्म पे बेस्ड था और थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल था, मैं बीच में एक्टिविटी नहीं घुसाना चाह रहा था। ऐसे मैं जितना चैप्टर पढ़ाता हूँ जहां पे एक्टिविटी रहता है जिस टॉपिक से रिलेटेड वहीं पे मैं करा देता हूँ, लेकिन इसको मैं यहाँ पे लास्ट में कराया हूँ और इस चैप्टर में मात्र यही दो एक्टिविटी है, तो यहाँ पर मैं वो करा दूंगा। उसके बाद ये एक्टिविटी का भी आप लोग का प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग Sex Determination पढ़ेंगे, ठीक है। और ये लास्ट टॉपिक होगा हम लोग के 2021 के बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। इसके बाद हम लोग का ये Heredity समझो क्लास टेंथ के इस ईयर के बोर्ड के अकॉर्डिंग कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस, ठीक है। इसके बाद मैं एवोल्यूशन का सेपरेट lecture डालूंगा, मन होगा आपको नॉलेज के लिए तो देख लेना, नहीं मन होगा तो यहाँ तक आपका खत्म, आपका सिलेबस यहाँ तक इस चैप्टर से इससे ज्यादा कुछ नहीं आने वाला है, ठीक है। तो इस Sex Determination के अंदर हम लोग पढ़ेंगे कि how is the sex of new individual determine, आखिर कैसे डिटरमाइन किया जाता है न्यू इंडिविजुअल का सेक्स, कि वो मेल होगा या फीमेल होगा। फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि ये जो Sex Determination है ये ह्यूमन बींग्स में कैसे होता है, ठीक है। तो चलिए आज का lecture बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, चलिए उसको हम लोग शुरू करते हैं।
So finally dihybrid cross, Mendel साहब का दूसरा experiment. So in this type of cross two pair of character studied at one time. इस ये क्रॉस में, Dihybrid Cross में दो पेयर ऑफ कैरेक्टर की बात हम लोग करेंगे एक साथ। मोनोहाइब्रिड क्रॉस में एक कैरेक्टर की बात थी, यहाँ पे हम लोग दो कैरेक्टर की बात करेंगे। थोड़ा सा मैं ये दो कैरेक्टर कैसे क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो जैसे देखो यहाँ पर ये दो सीड है, ठीक। ये सीड का पहला जो देखो ये शेप जो है ये राउंड है, और ये दूसरे सीड का जो शेप है वो रिंकल है। रिंकल का मतलब ये ऐसे झुरी जा रहा है, राउंड का मतलब ये सिंपल सा एकदम प्लेन गोला, ठीक। ये क्या हो गया, पहला कैरेक्टर हो गया। पहला कैरेक्टर यानी कि सीड का शेप क्या होगा, जिसके दो फॉर्म हो गए, क्या हो गया, राउंड और रिंकल, ये एक कैरेक्टर। दूसरा देखा जाए तो ये आपको देखिए सीड येलो है और ये सीड जो है ग्रीन है, यानी कि सीड का कलर, ये क्या हो गया दूसरा कैरेक्टर। सीड के कलर कितने फॉर्म है, दो फॉर्म में है, येलो या ग्रीन। तो बेसिकली ये हो गया हम लोग का दो पेयर ऑफ कैरेक्टर। यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल ये वही चीज लिखा हुआ है, a plant with colour and shape of seed, एक वैसा प्लांट जिसके सीड का क्या कलर होगा और उसके सीड का क्या शेप होगा, तो ये दो पेयर ऑफ कैरेक्टर हो गया। तो बेसिकली इसी को हम लोग कहते हैं, ठीक है। अब चलिए हम लोग एक्सपेरिमेंट क्या है उसको समझते हैं, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंट चलिए देखते हैं। तो initially Mendel took pea plant with two pair of contrasting character. Mendel साहब ने इनिशियली क्या किया, दो पी प्लांट को लिया जिसके दो पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर थे, ठीक है। उसके बाद उन्होंने क्या किया, a plant with round and yellow seed, एक ऐसा प्लांट लिया जिसके जो सीड थे वो राउंड और येलो थे, ठीक है। और ये उन्होंने एक और प्लांट लिया, दूसरा प्लांट जो कि था जो प्लांट का सीड था रिंकल एंड ग्रीन, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आया। चलिए यहाँ पर ये देखिए हम लोगों ने यहाँ पर बना लिया, एक जो प्लांट था उसका सीड था राउंड एंड येलो और दूसरा प्लांट जो था उसका सीड जो था रिंकल एंड ग्रीन था। चलो हम लोगों ने दो प्लांट ले लिया, सेम हम लोग एक्सपेरिमेंट उनका अपने साथ साथ करते चलेंगे, ठीक है। उसके बाद इन्होंने क्या किया, इससे प्रोड्यूस किया ऑफस्प्रिंग फ्रॉम देम। अब ये दोनों को क्रॉस कराया, क्रॉस करा के इससे क्या किया, ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस किया है। क्रॉस कैसे होता है ये मैंने बताया था कैसे फ्लावर से क्रॉस कराया जाता है, पिछला लेक्चर आप लोग देखे होंगे तो वो चीज यहाँ समझ में आ गया होगा। और आगे मैं क्रॉसिंग सिखाऊंगा ही, मैंने ये मैं बता रहा हूँ कि क्रॉसिंग मतलब उन्होंने कैसे कराया था, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद इन्होंने उससे ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस किया। उसके बाद देखो ये यहाँ पर एक चीज इंश्योर कर लिए, he first ensure that he had a pure plant with round and yellow seed and a other pure plant with wrinkle and green seed. इन्होंने यहाँ पर ये इंश्योर कर लिया कि इनके पास जो प्लांट था वो क्या था, pure round and yellow seed वाला था, और दूसरा प्लांट जो था वो pure wrinkle and green seed वाला था। मतलब कि Which means which means homozygous plant with round and yellow seed, यानी कि वो प्लांट जो है उसका जो सीड जो है वो राउंड एंड येलो होमोजाइगस है, और होमोजाइगस दूसरा प्लांट भी जो है वो homozygous wrinkle and green seed का है, ठीक है। अब चलो यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग डिनोटेशन देख लेते हैं कैसे करेंगे, ठीक। जैसे हम लोगों ने वहां पर टॉल की बात की थी तो कैपिटल टी अलील से टॉलनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल था और स्मॉल टी जो अलील था वो ड्वार्फनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल था, और ये दोनों मिलके एक जीन थे और ये जीन के दो फॉर्म थे अलील, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कलर की बात की जाए सीड कलर की, तो उसके दो अलील होंगे। कैपिटल वाई अलील जो होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा येलो सीड के लिए, हम लोगों ने ये डिनोटेशन ले लिया है, और जो स्मॉल वाई अलील होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा ग्रीन सीड के लिए। ये एक पेयर ऑफ कैरेक्टर हो गया। दूसरा पेयर ऑफ कैरेक्टर सीड का शेप क्या होगा, तो जो कैपिटल आर अलील होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा कि सीड राउंड होगा, और जो स्मॉल आर अलील होगा वो रिस्पॉन्सिबल होगा रिंकल सीड के लिए, ठीक है। अब मेंडल साहब ने यहाँ पर क्या किया, अब आगे देखते हैं एक्सपेरिमेंट में। He selected one pure plant with round and yellow seed and other plant with wrinkle and green seed. उसके बाद इन्होंने एक प्लांट चूज कर लिया जिसका जो जो सीड था वो प्योर येलो एंड राउंड था, और दूसरा प्लांट जिसका seed pure wrinkle and green था, ठीक है। यानी प्योर का मतलब पहले हम लोग बात कर लेते हैं शेप ऑफ सीड, तो प्योर राउंड का मतलब कैपिटल आर कैपिटल आर लेंगे, प्योर राउंड है, ठीक है, यहाँ पे स्मॉल आर लेंगे नहीं। और यहाँ पर से और यहाँ पर कलर ऑफ सीड की बात की जाए तो प्योर येलो यानी कैपिटल वाई कैपिटल वाई, यहाँ पर हम लोगों ने देखा देख, देखा कैपिटल अलील जो है वो रिस्पॉन्सिबल है येलो के लिए, ठीक है। तो ये हम लोगों ने डिनोटेशन यहाँ पर देखो फिगर में हम लोगों ने ले लिया, ठीक। दूसरा हम लोग प्लांट की बात की जाए तो उसका भी सीड जो था वो प्योर रिंकल था। प्योर रिंकल के लिए कौन अलील रिस्पॉन्सिबल है, देखो यहाँ पर शेप के लिए स्मॉल आर स्मॉल आर ले लिया हम लोगों ने यहाँ पर, और, और small Y small Y green के लिए रिस्पॉन्सिबल था, ये प्योर ग्रीन है, ठीक है, तो स्मॉल वाई स्मॉल वाई ले लिए, और ये प्योर जो है रिंकल है तो स्मॉल आर स्मॉल आर ले लिए, ठीक है। चलो यहाँ तक एक्सपेरिमेंट आप लोग को क्लियर हो गया होगा। चलिए हम लोग एक्सपेरिमेंट को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने सिंपली दो प्योर प्लांट ले लिया था। पहला जो था वो प्योर प्लांट था जिसका सीड जो था प्योर राउंड एंड येलो था, और दूसरा प्लांट जो हम लोगों ने लिया वो उसका सीड जो था प्योर रिंकल एंड ग्रीन था, ठीक है। अब देखो उसके बाद मेंडल साहब ही कॉल्ड दिस P1 और पेरेंटल जनरेशन। अब इस दोनों जो प्लांट का सीड था उसको उन्होंने क्या कर दिया, P1 जनरेशन और पेरेंटल जनरेशन, ठीक है। Then he cross the parent plant. उसके बाद इन्होंने क्या किया, इसका क्रॉस कराया। चलो हम भी लोग क्रॉस कराते हैं। अब क्रॉस कैसे होता है, पहले हम लोग गैमीट बनाते हैं, तो चलो गैमीट बनाते हैं। वहां तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस था, वहां पे सिर्फ दो गैमीट बना था, यहाँ पर तो ऑल आर गैमीट बनेगा। तो गैमीट बनाने का मैंने वहां पे प्रोसेस आपको सिखाया था, एक कैरेक्टर के दो अलील हैं तो उसमें से कोई एक ही अलील जो है वो गैमिट में जाएगा, ठीक है। तो लेट्स यहाँ से ये वाला जो आर है वो गैमिट में आ जाएगा, ठीक है। तो एक आर क्या हो जाएगा, रुक जाओ इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, देन आपको एकदम ये क्लीन वे में आपको समझाता हूँ, ठीक है। तो देखो इस पहले हम लोग इसका गैम इस पेरेंट इसका गैमिट बना लेते हैं, ठीक है। तो इस ये दो एक कैरेक्टर है, तो इसमें से लेट से कि गैमिट में ये वाला आर जाएगा, ये इधर वाला आर, ठीक। तो ये मान लो बॉक्स बना लिए गैमिट, तो ये आर और इसमें से मान लो ये वाला इस आर के साथ चला जाएगा, तो ये कैपिटल वाई, ठीक। एक पॉसिबिलिटी ये हो गया। दूसरा पॉसिबिलिटी क्या हो सकता है, यही आर है, ठीक है, यही आर है, ठीक, लेकिन इसके साथ अब की ये वाला इधर वाला वाई आ जाए, ठीक। तो ये एक पॉसिबिलिटी हो गया कैपिटल आर कैपिटल वाई और कैपिटल आर कैपिटल वाई, ठीक। अब ये आर का काम खत्म हो गया। अब देखो अब क्या हो सकता है कभी पॉसिबिलिटी में कि गैमिट में ये आर आ जाए, ठीक है, ये आ रहा है और इसमें से ये वाला वाई आ जाए, ये वाला, ठीक है, तो ये वाई आ गया। दूसरा पॉसिबिलिटी क्या होगा कि यही आ रहा है, ठीक है, और इस बार ये वाला इधर वाला वाई आ जाए, ठीक, तो ये क्या पॉसिबिलिटी हो जाएगा, कैपिटल आर और कैपिटल वाई, ठीक, चार गैमिट इससे बनेगा। ठीक इसी तरह इससे भी चार गैमिट बनेगा, आप लोग बना लेना, मैं यहाँ पे आपको बना देता हूँ, ठीक है। क्या होगा, स्मॉल आर स्मॉल वाई, ठीक है। दूसरा गैमिट क्या होगा, स्मॉल आर स्मॉल वाई। तीसरा गैमिट क्या होगा, स्मॉल आर स्मॉल वाई, ठीक है। चौथा गैमिट क्या होगा, स्मॉल आर स्मॉल वाई, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। अब चलो, अब उसके बाद हम लोगों ने क्रॉसिंग के लिए क्या बताया था, हम लोग पुनेट स्क्वायर का बनाते हैं। अब देखो वहां पे क्या था, मोनो Dihybrid Cross था, वहां पे हम लोग का चेकर बोर्ड में कितना बॉक्स बनाया था हम लोगों ने, चार बनाया था। अब यहाँ पर तो गैमिट ज्यादा है, तो यहाँ पर हम लोग को कैसे पता चलेगा कितना हम लोग को चेकर बोर्ड बनाना है, तो इसका एक ट्रिक होता है, दोनों गैमिट जितने जितने प्रोड्यूस हैं उनको मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो इधर चार हुए हैं प्रोड्यूस और इधर चार प्रोड्यूस हुए हैं, तो फोर इंटू फोर कितना हो जाएगा, सिक्सटीन, ठीक है। तो सिक्सटीन बॉक्सेज बना लो, ठीक है। देखो ये जो है यहाँ पर तो हम लोग गैमिट रखेंगे तो इसको हम लोग थोड़े गिनेंगे, तो मान लो इधर हम लोगों ने एक पेरेंट को दिखा दिया और इधर एक इधर हम लोगों ने एक पेरेंट को दिखा दिया, ठीक है। चलो हम लोग गैमिट रख लेते हैं, तो इसको हम लोग इधर रख लेते हैं, ठीक है, इस प्लांट के, ठीक है। तो चलो रख लेते हैं capital R capital Y capital R capital Y capital R capital Y capital R capital Y, ठीक। उसी तरह इस इधर इधर इस वाले प्लांट के गैमिट को रख लेते हैं, small R small Y small R small Y small R small Y small R small Y, ठीक है। गैमिट को हम लोगों ने रख लिया। अब क्रॉसिंग कराएंगे हम लोग, क्रॉसिंग का क्या होता है, इसको इससे इसको कराएंगे, फिर इससे इसको कराएंगे, फिर इससे इसको कराएंगे, फिर इससे इसको कराएंगे, ठीक है। उसी तरह फिर इससे इसको कराएंगे, इससे इसको कराएंगे, तो ये क्रॉसिंग आता है। मैं यहाँ पर आपको एक बार रिवाइज कराते चल रहा हूँ जिससे आप लोग का कॉन्सेप्ट कहीं पे भी छूटे ना, मेरा यही मकसद है, ठीक है। चलो अब हम लोग यहाँ पे सिंपली क्रॉसिंग, इसको मैं इरेज कर दिया, अब चलो क्रॉसिंग कराते हैं, ठीक। ये कैपिटल आर स्मॉल आर ये हो जाएगा, ठीक है। ये देखो अलील जो है एक कैरेक्टर के उनको साथ रखना है, ऐसा मत कर देना कि कैपिटल आर और यहाँ पे वाई लगा देना, ऐसा नहीं, एकदम हम लोग अलील जो है एक कैरेक्टर के उनको हम लोग साथ रख देंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, कैपिटल आर स्मॉल आर और ये वाई और कैपिटल वाई और स्मॉल वाई हो जाएगा, कैपिटल वाई और स्मॉल वाई। बेसिकली जितना भी यहाँ पे आप लोग बॉक्स है क्रॉस करा के देख लो, सेम यही चीज प्रोड्यूस होगा, ठीक है। Capital R small R capital Y small Y capital R small R capital Y small Y. तो बेसिकली सारे में यही चीज प्रोड्यूस होगा। सारे में आप लोग ये, आप जब कॉपी में ये नोट डाउन कर रहे हो तो सारे में आप लोग ये क्रॉस करके लिख देना, ठीक है। उसके बाद देखो क्या होता है, अभी ये हम लोग 16 ऑफस्प्रिंग हम लोग के प्रोड्यूस में, ठीक है। उसके बाद मेंडल साहब ने क्या कहा, he called this offspring of this cross first filial और एफ वन जनरेशन। ये जो 16 प्लांट जो प्रोड्यूस हुए थे उसको उन्होंने क्या क्या कह दिया कि ये एफ वन जनरेशन है, ठीक है। उसके बाद देखो इस एफ वन जनरेशन के प्लांट की बात की जाए तो इसमें मैं ऑब्जर्वेशन आगे के स्लाइड में मैं बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक चीज बता देता हूँ। जो ये 16 ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुए हैं तो मेंडल साहब तो वहाँ जीनोटाइप देख नहीं सकते थे, तो उन्होंने फिनोटाइप देखा, तो ये सारे जो प्लांट थे उनके सीड जो थे वो क्या हो गए एफ वन जनरेशन में राउंड एंड येलो हो गए। देखो यहाँ पे ये इमेज में शॉर्टकट है, देखो पेरेंटल जनरेशन है, दो सी दो प्लांट है उनके सीड है, इन्होंने क्रॉस कराया तो जो एफ वन जनरेशन था फर्स्ट जनरेशन, उसमें जितने भी सीड प्लांट प्रोड्यूस हुए उनके सीड जो थे वो राउंड एंड येलो थे। यानी कि ये जो रिंकल और ग्रीन वाला जो कैरेक्टर है सीड का, वो दोनों कैरेक्टर हाइड हो गया। यानी कि यहाँ से हम लोग को ये चीज पता चल गया कि सीड का कलर जो राउंड है वो डोमिनेंट कैरेक्टर है, क्योंकि यहाँ पे स्मॉल are होते हुए भी क्या हुआ, वो सीड का जो ग्रीन कलर है वो सॉरी यहाँ पे स्मॉल वाई होते हुए भी वो जो सीड का ग्रीन कलर है वो नहीं दिखा, यानी कि येलो कलर डोमिनेंट है। यहाँ पर सीड का जो शेप है वो राउंड है, ठीक है। यहाँ पर स्मॉल are होने के बाद भी जो वो सीड है वो रिंकल नहीं हुआ, यानी कि ये दोनों कैरेक्टर जो थे डोमिनेंट थे। एक पेरेंट के कैरेक्टर यहाँ पे एक्सप्रेस हुए और दूसरे पेरेंटर के कैरेक्टर जो एक्सप्रेस नहीं हुए वो हो गए रिसेसिव ट्रेट। ये चीज क्लियर हो गया आपको। मैं नेक्स्ट, घबराना नहीं है, मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको ऑब्जर्वेशन अच्छे से वहां पे नोट डाउन किया हूं, आप लोग नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। चलो अब एफ वन जनरेशन का काम हो गया, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ पूरा चीज। हम लोगों ने क्रॉस कराया तो क्या पाया, एफ वन जनरेशन में जितने जो प्लांट प्रोड्यूस हुए हैं उनका जो जीनोटाइप था वो क्या था, capital R small R capital Y small Y. और फिनोटिपिकली हम लोगों ने इनको देखा तो सारे प्लांट के सीड राउंड एंड येलो थे और इसके 16 ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुए एफ वन जनरेशन में, ठीक है। चलो इसको मैं क्लियर कर देता हूं, ठीक है। उसके बाद आगे एक्सपेरिमेंट को देखते हैं, ठीक है। Again he left two plant of F1 generation to self pollinate. अब उसके बाद मेंडल साहब ने क्या किया, ये जो F1 generation के जितने प्लांट थे उनको छोड़ दिया एफ मतलब कि सेल्फ पॉलिनेट के लिए, उनको नहीं मतलब उसमें से दो को लिया और उनको छोड़ दिया सेल्फ पॉलिनेशन करने के लिए। चलो हम लोग उसको देख लेते हैं। देखो उसको मैं यहाँ पे सॉल्व नहीं करूंगा, वो लोग आप लोग ऐसा ही कॉपी में बना लेना चेकर बोर्ड और पुनेट स्क्वायर चेकर बोर्ड को ही पुनेट स्क्वायर भी कहते हैं, ठीक है। बना लेना, सॉल्व करना है, मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मान लो ये राउंड एंड येलो जो ये उसका जीनोटाइप क्या था, कैपिटल आर स्मॉल आर और कैपिटल वाई स्मॉल वाई, हम लोगों ने देखा था इसी के सिक्सटीन ऑप्शन प्रोड्यूस हुए, ठीक है। अब इसी से मान लो यहाँ पर एक और ले लो, यहाँ पर ये जो सीड था ये ये मैं येलो से बना देता हूँ, ये भी येलो होगा, फिनोटिपिकली तो येलो ही दिख रहा है, अब जीनोटाइप के बेसिस पे तो हम लोग थोड़े देखेंगे, और ठीक है। और इसका जो जीनोटाइप था वो क्या था, capital R small R capital Y small Y, ठीक है। अब इन दोनों को उन्होंने क्रॉस कराया और गैमिट बनाया, ठीक है। तो गैमिट क्या बन सकता है, देखो यहाँ पर देखो, ये मान लो यहाँ पर ये आपका ना यही ना आपका फॉर्म है कैपिटल वाई और स्मॉल वाई, ठीक। अब गैमिट क्या क्या इससे बन सकता है, देखो या तो गैमिट में ये आर आ जाए ये वाला, ठीक, तो गैमिट में ये आर आ जाएगा, इसके साथ ये कैपिटल वाई आ जाए, ठीक है, हो गया कैपिटल वाई। या फिर ये आर के साथ यही आर आए गैमिट में, ठीक, ये आर और इसके साथ ये स्मॉल वाई आ जाए, तो ये भी एक पॉसिबिलिटी। उसके बाद ये आर का काम खत्म। अब ये अगर आर गैमिट में फ्लो करता है स्मॉल are, तो इसके साथ क्या आ सकता है, कैपिटल वाई, ठीक। एक बार ये फिर फ्लो करता है, ठीक, इस आर के साथ क्या फ्लो कर सकता है, ये स्मॉल वाई भी फ्लो कर सकता है। तो ये इसके भी चार गैमिट बनेंगे, चारों गैमिट पे को यहाँ पे लगा दो, यानी कि कैपिटल आर कैपिटल वाई देखो यहाँ पर यहाँ लगा दिया हम लोगों ने, कैपिटल आर स्मॉल वाई देखो कहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। उसी तरह स्मॉल आर स्मॉल और वाई देखो ये वाला यहाँ पे हम लोगों ने लगा दिया, और यहाँ पे स्मॉल are और कैपिटल वाई यहाँ पे लगा दिया। एक प्लांट का गैमिट सेम, दोनों प्लांट के तो जीनोटाइप सेम थे, क्योंकि एफ वन जनरेशन जो था उसमें सिक्सटीन जो प्लांट ऑफस्प्रिंग जो प्रोड्यूस हुए थे उनका जीनोटाइप और जो सेम ही था, सेम ही जीनोटाइप के प्रोड्यूस हुए थे, और उनका जो फिनोटाइप देखा जाए तो सारे प्लांट के जो सीड थे वो राउंड एंड येलो थे, तो सेम दूसरे प्लांट का भी बनाएंगे तो सेम यही गैमिट बनेगा, ठीक है। अब गैमिट बनाओ और इसको क्रॉस किया जाए, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ये कैपिटल आर है और यहाँ पे कैपिटल वाई है, ठीक, इसके साथ क्रॉस होगा कैपिटल आर कैपिटल वाई के साथ, तो क्या बनेगा, capital R capital R capital Y capital Y. अब बताओ ये सीड का कलर क्या होगा, येलो होगा। क्यों, यहाँ पर दोनों कैपिटल वाई है, यानी कि ये प्योर है, तो यहाँ पर येलो अपना कैरेक्टर जो एक्सप्रेस करेगा। और शेप में देखो दोनों capital R capital R allele हैं, तो क्या होगा, ये होगा राउंड। उसी तरह उसके बाद इसको क्रॉस कराओ इससे, तो क्या हो जाएगा, capital R small R capital Y capital Y, ये भी क्या हो जाएगा, राउंड हो जाएगा। और क्या हो जाएगा, येलो, यहाँ पर ये स्मॉल are है, ये अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं, क्योंकि हम लोगों ने एफ वन जनरेशन में देख लिया था स्मॉल are होने के बाद भी जो सारे प्रोड्यूस हुए थे प्लांट वो राउंड हुए थे, तो ये रिंकल नहीं होगा, राउंड ही होगा, ठीक। उसी तरह उसके बाद नेक्स्ट इसको क्रॉस करा दो, इसको क्रॉस कराओ इससे, ठीक, तो क्या होगा, कैपिटल आर कैपिटल आर, और क्या होगा, यहाँ पर एस कैपिटल वाई है तो कैपिटल वाई लिखो, यहाँ पर क्या है, स्मॉल वाई है, स्मॉल वाई। ये भी जो सीड होगा, ये भी जो प्लांट का सीड होगा वो क्या होगा, राउंड होगा, और क्या होगा, येलो होगा, ठीक है। उसके बाद देखो ये बड़ा कैपिटल वाई, इसको फिर क्रॉस करा दो इससे, तो क्या हो जाएगा, capital R small R capital Y small Y, ये भी जो सीड होगा वो क्या होगा, राउंड होगा और येलो होगा, ठीक है। अब बारी आता है इसका स्मॉल are और कैपिटल वाई का, ठीक है। इसको क्रॉस करा पहले इससे, इससे इसको क्रॉस हम लोग कराएंगे इससे, ठीक है। क्रॉस में गड़बड़ाना नहीं है आप लोग को, ठीक। यहाँ पर क्या है स्मॉल are है, यहाँ पर क्या है कैपिटल आर है, ठीक। तो क्या हो जाएगा कैपिटल आर स्मॉल आर, और यहाँ पे कैपिटल वाई, यहाँ पर भी कैपिटल वाई है, यहाँ भी कैपिटल वाई, यहाँ भी कैपिटल वाई। देखो ये सब मैं नोट करते चल रहा हूँ, ये आप लोग भी नोट करते चलना, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे क्रॉस कराया, ठीक। तो यहाँ पर देखो कैपिटल आर है और यहाँ पर क्या है कैपिटल आर है, तो ये क्या सॉरी स्मॉल आर है, स्मॉल आर है, तो यहाँ पे भी स्मॉल आर स्मॉल आर हो जाएगा। और यहाँ पर जो है क्या है कैपिटल वाई है, और यहाँ पर क्या है कैपिटल वाई है, तो कैपिटल वाई कैपिटल वाई हो जाएगा, ठीक। ये सीड का क्या होगा फिनोटाइप बताओ, तो यहाँ पर दोनों स्मॉल आर है, इसका मतलब क्या है इसका शेप जो है अब राउंड जो येलो जो नहीं होगा, क्यों, क्योंकि ये रिंकल होगा। यहाँ पर दोनों जो है अलील स्मॉल आर स्मॉल आर आ गए, वो क्या रिस्पॉन्सिबल है, वो रिंकलनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और दोनों यहाँ पर होमोजाइगस कंडीशन में आ गए तो रिंकलनेस कर देंगे। लेकिन यहाँ पर देखो, यहाँ पर जीन, यहाँ पे मैं जीन की बात की जाए तो देखो यहाँ पर क्या है कैपिटल वाई कैपिटल वाई है, तो इनका जो कलर होगा वो येलो ही होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये एक नया चीज प्रोड्यूस हो गया हम लोग को देखने में मिला। उसके बाद फिर इसको फिर क्रॉस करो इसके साथ, ठीक। उसके बाद क्रॉस करो तो यहाँ पे क्या है स्मॉल आर, ये क्या है कैपिटल वाई, ये क्या है कैपिटल आर, ये क्या है स्मॉल आर, तो क्या हो जाएगा capital R small R capital Y और स्मॉल वाई, ठीक है। तो ये भी सीड जो होगा क्या हो जाएगा राउंड हो जाएगा और येलो हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह नेक्स्ट की बात की जाए, नेक्स्ट क्रॉस की, इसको क्रॉस कराएंगे हम लोग, इससे कराएंगे, ठीक। तो यहाँ पर क्या है स्मॉल आर, यहाँ भी क्या है स्मॉल आर, तो ये हो जाएगा स्मॉल आर स्मॉल आर, और यहाँ पर क्या है कैपिटल वाई और यहाँ पे क्या है स्मॉल वाई, तो यहाँ पे हो जाएगा कैपिटल वाई स्मॉल वाई। लेकिन ये भी सीड क्या हो जाएगा, यहाँ पर दोनों स्मॉल आर स्मॉल आर हो गए तो शेप हो जाएगा इसका रिंकल और कलर हो जाएगा इसका ग्रीन, ठीक है। यहाँ तक आपको सारा चीज समझ में आया। सेम उसी तरह चलो इसको हम लोग क्रॉस कराते हैं, ठीक है। इसको क्रॉस कराएंगे लोग हम लोग, इसको मैं एक बार क्लियर कर देता हूँ इतना, तब आप लोग को समझाता हूँ, ठीक है। चलो इसको क्लियर कर दिया जाए, इतना हम लोगों ने क्रॉस कर लिया, अब आगे क्रॉस किया जाए, ठीक है। ये देखो आप लोग ये स्क्वायर में आप लोग बना के क्रॉस करना, ऐसे मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ। आप लोग स्क्वायर में प्रैक्टिस इसका एटलीस्ट आप लोग मोनो Dihybrid Cross और Dihybrid Cross को दो तीन बार आप लोग प्रैक्टिस कर लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं रह जाएगा, ठीक है। चलो आगे क्रॉस कराया जाए, ठीक। अब ये क्रॉस होगा इसके साथ, फिर उसके साथ, फिर उसके साथ, फिर उसके साथ, ठीक है, क्रॉस कराया जाए। यहाँ पर क्या है कैपिटल आर है, ठीक है, कैपिटल आर है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है कैपिटल आर, तो कैपिटल आर कैपिटल आर हो जाएंगे यहाँ पर। और यहाँ पे क्या है कैपिटल वाई, यहाँ पे क्या है कैपिटल सर यहाँ पर है स्मॉल वाई, ठीक है, यहाँ पर क्या है कैपिटल वाई, ठीक। तो क्या हो जाएगा कैपिटल वाई स्मॉल वाई, ये भी सीड जो हो जाएगा राउंड एंड येलो हो जाएगा, ठीक। उसके बाद इसको फिर क्रॉस कराएंगे इससे हम लोग, तो यहाँ पर क्या है कैपिटल आर, यहाँ वहां पे क्या है स्मॉल आर, तो कैपिटल आर स्मॉल आर और कैपिटल वाई स्मॉल वाई, ठीक। ये भी सीड जो होगा क्या हो जाएगा राउंड एंड येलो, ठीक है। यहाँ पर हम लोग को सारा चीज समझ में आ गया। चलो फिर उसके बाद आगे क्रॉस कराते हैं। यहाँ पे क्या है कैपिटल आर और यहाँ पे देखो क्या है कैपिटल आर, ठीक है, कैपिटल आर कैपिटल आर हो गया, यानी कि ये सीड का शेप जो है वो राउंड होगा।
उसके बाद यहाँ पर क्या है स्मॉल वाई है और यहाँ पे क्या है स्मॉल वाई है, तो यहाँ पर स्मॉल आई स्मॉल वाई हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो सीड का शेप है वो दोनों कैपिटल आर है तो राउंड हो जाएगा, ठीक है जी, समझ में आ गया। लेकिन यहाँ पर दोनों स्मॉल वाई आ, आ गया, होमोजाइगस कंडीशन में आ गया, यानी कि ये जो सीड का जो है वो क्या होगा, जो कलर है वो स्मॉल वाई क्या चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल था, ग्रीन कलर के लिए, तो ये जो है ग्रीन हो जाएगा और शेप इसका क्या हो जाएगा राउंड। सेम उसी तरह दूसरा भी जो प्लान जो है क्रॉस, उसमें भी जो है ये देखो क्रॉस करा लो, ये क्या है कैपिटल आर, यहाँ पे क्या है small R capital R small R हो जाएगा। दूसरा देखा जाए तो यहाँ पर क्या है स्मॉल वाई, यहाँ पे क्या है स्मॉल वाई, तो यहाँ पे भी हो जाएगा स्मॉल वाई स्मॉल वाई, यानी कि दूसरा भी जो प्लांट ये जो क्रॉस हम लोग ने निकला है उसका सीड क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा राउंड एंड ग्रीन, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक सारा चीज समझ में आ रहा होगा। चलिए अब इसको क्रॉस कराते हैं, फिर इससे, इससे, इससे और इससे, ठीक है, क्रॉस कराया जाए तो ये स्मॉल are है और ये स्मॉल वाई है, ठीक है। इससे क्रॉस कराएंगे तो स्मॉल आर स्मॉल सॉरी इससे पहले क्रॉस कराएंगे, ठीक, तो ये स्मॉल आर कैपिटल आर ये हो जाएगा कैपिटल आर स्मॉल आर, यहाँ पर स्मॉल वाई कैपिटल वाई क्या हो जाएगा कैपिटल वाई स्मॉल वाई, ठीक, तो ये सीड क्या हो जाएगा राउंड हो जाएगा और येलो हो जाएगा। उसका यहाँ पर क्या है स्मॉल आर, यहाँ पर क्या है स्मॉल आर, तो स्मॉल आर स्मॉल आर हो जाएगा, और यहाँ पर क्या है स्मॉल वाई, यहाँ पे क्या है कैपिटल वाई, ठीक, तो ये हो जाएगा कैपिटल वाई स्मॉल वाई, यानी कि ये सीड का जो कलर है वो हो जाएगा येलो और शेप जो हो जाएगा वो रिंकल हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह इससे क्रॉस कराएंगे तो यहाँ पर स्मॉल आर है, यहाँ पे यहाँ पे जो है कैपिटल आर है, तो स्मॉल आर कैपिटल आर हो जाएगा। यहाँ पे क्या है स्मॉल वाई है, यहाँ पे जो क्या है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पर स्मॉल वाई है, यानी कि स्मॉल वाई स्मॉल वाई हो जाएगा, यानी कि जो सीड का शेप है वो तो राउंड रहेगा लेकिन जो उसका कलर है वो ग्रीन हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है स्मॉल आर स्मॉल वाई, यहाँ पे क्या है स्मॉल आर स्मॉल वाई, यानी कि यहाँ पर जो हो जाएगा small R small Y, small R small R और स्मॉल वाई और स्मॉल वाई, यानी कि ये जो सीड जो है ये रिंकल भी होगा और साथ में इसका कलर जो है वो ग्रीन होगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर भी हम लोगों ने एफ वन जनरेशन के दो प्लांट को लिया, सेल्फ उनका पॉलिनेशन कराया, सेल्फिंग कराया और ऑफस्प्रिंग 16 प्रोड्यूस हुए, ठीक है। उनका जो फिनोटाइप रेशियो की बात की जाए तो यहाँ पर मेंडल साहब एकदम शौक हो गए। देखो मोनो हाइब्रिड क्रॉस की बात की जाए तो मोनो हाइब्रिड क्रॉस में दिखता था कि जो F1 जनरेशन था उसमें सिर्फ एक पेरेंट का कैरेक्टर शो हुआ था और दूसरे जनरेशन में क्या हुआ, दूसरा जो पेरेंट का कैरेक्टर F1 जनरेशन में नहीं शो हुआ था वो F2 जनरेशन में शो हो गया, ठीक। सिंपल था, जो F1 जनरेशन में एक्सप्रेस नहीं हुआ वो F2 में एक्सप्रेस हो गया, ठीक। वहां पे कुछ न्यू चीज प्रोड्यूस नहीं हुआ था मोनो हाइब्रिड क्रॉस में। लेकिन जब मेंडल साहब यहाँ पे F2 जनरेशन जब कराएं, F2 जनरेशन का जब देखें ऑफस्प्रिंग को, यानी कि Dihybrid Cross के F2 जनरेशन के ऑफस्प्रिंग के, तो वहां पे वो शॉक्ड हो गए। यहाँ पर क्या हुआ, मोनोहाइब्रिड से डिफरेंस देखो तो देखो, पहला चीज यहाँ पर तो दूस, दोनों दो, दूसरा पेरेंटर पेरेंट का जो कैरेक्टर जो हाइड हो गया था एफ वन जनरेशन में वो तो यहाँ एक्सप्रेस हो गया। साथ में क्या हुआ, कुछ नए कैरेक्टर के प्लांट प्रोड्यूस हो गए थे जिसके सीड नए कैरेक्टर के थे, ठीक है। तो मेंडल साहब इसके बेसिस पे बहुत सारा कंक्लूजन दिए थे, उसको हम लोग आगे देखेंगे, ठीक। तो फिनोटाइप रेशियो की बात कर लीजिए, यहाँ पर जीनोटाइपिक हम लोग रेशियो की बात एकदम नहीं करेंगे, कोई एग्जाम में नहीं आने वाला, फिनोटाइप की बस बात होगी, ठीक है। तो देखो राउंड और येलो कलर के जो सीड प्रोड्यूस हुए थे उसके नाइन ऑफस्प्रिंग थे, इसमें आप लोग गिन सकते हो। और राउंड और ग्रीन के जो प्लांट प्रोड्यूस हुए थे उनके सीड जो थे राउंड एंड ग्रीन थे वो थ्री थे, ठीक है। और रिंकल और येलो सीड की बात की जाए तो वो थ्री प्रोड्यूस हुए थे, और रिंकल और ग्रीन की बात की जाए तो वन वन सीड प्रोड्यूस हुआ था, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस एक्सपेरिमेंट का अब हम लोग क्या करते हैं, ऑब्जर्वेशन देख लेते हैं। बेसिकली यहाँ पे आपको रफली रफली सब चीज समझ में आ गया होगा। मैं रिकमेंड करूंगा Dihybrid Cross को आप लोग दो तीन बार रिवाइज कर लो। चलो हम लोग आगे चलते हैं। सो ऑब्जर्वेशन, मेंडल साहब का Dihybrid Cross का observation. In F one generation Mendel observe that all plant produce with round and yellow seed. हम लोगों ने क्रॉस कराया वहां पे अच्छे से देखा था, एफ वन जनरेशन के जितने भी ऑफस्प्रिंग थे उनका जो सीड, उनके प्लांट के जो सीड थे वो राउंड एंड येलो थे। और उनका जीनोटाइप की बात की जाए तो कैपिटल आर और स्मॉल are और कैपिटल वाई और स्मॉल वाई थे, ठीक है। तो ये चीज हम लोग को क्लियर था। There were no plant produce with wrinkle and green seed, ये भी हम लोगों ने देखा था। एफ वन जनरेशन में कोई भी प्लांट ऐसा नहीं था जिसके सीड जो थे वो ग्रीन एंड रिंकल थे, ठीक है। उसके बाद आगे उन्होंने क्या दूसरा ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्व किया था, in F two generation Mendel observe that plant were produced with some plant produce with round and yellow seed, some plant produced with round and green seed. यहाँ तक तो है, ठीक है। दोनों प्लांट के जो थे वो स्टार्टिंग में जो पेरेंटल प्लांट है, दोनों प्लांट जो पेरेंटल प्लांट्स थे उनका कैरेक्टर यहाँ पे हम लोग को दिख गया। लेकिन यहाँ पर दो तरह के नए भी कैरेक्टर और आ गए, ठीक है। वो क्या थे, some plant produce with wrinkle and yellow seed and some plant produce with wrinkle and green seed. और बात की जाए फिनोटिप फिनोटिपिक रेशियो की एफ टू जनरेशन की तो nine is to three is to three is to one, ठीक है। ये आपको याद रखना है, जीनोटिप जीनोटाइप इसका नहीं आता है, ठीक है। ये आप लोग क्रॉस दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेना, ठीक। नाइन जो थे वो सीड प्रोड्यूस हुए थे राउंड एंड येलो, थ्री जो सीड प्रोड्यूस हुए थे वो राउंड एंड ग्रीन थे, थ्री जो सीड प्रोड्यूस हुए थे वो रिंकल एंड येलो थे, और वन जो था वो रिंकल एंड ग्रीन था, ठीक है। अब ये हम लोगों ने ऑब्जर्वेशन कर लिया। अब चलिए कंक्लूजन इस एक्सपेरिमेंट का देख लेते हैं। उसके बाद हम लोग का ये मेंडल का जेनेटिक्स या मेंडल का जो ये है चीज खत्म हो जाएगा। So conclusion of dihybrid cross, Mendel concluded that F1 generation the character of only one parent is appear. हम लोगों ने देखा था दोनों पेरेंट में से एक पेरेंट का कैरेक्टर जो था F1 generation के ऑफस्प्रिंग में बस एक पेरेंट का कैरेक्टर आया था। Hence round and yellow seeds are dominant trait. इसके बेसिस पे वो जो F1 generation था उसमें सारे प्लांट जो प्रोड्यूस हुए थे उनके सीड येलो एंड क्या थे, राउंड। तो ये कैरेक्टर जो था वो डोमिनेंट कैरेक्टर, ये क्लियर हो गया। Whereas in F2 generation the character of other plant is also appeared. अगर F2 generation की बात की जाए वहां पे जो दूसरा पेरेंटर जो था जिसका कैरेक्टर F1 generation में अपीयर नहीं हुआ था वो F2 generation में अपीयर हुआ था, उसको हम लोगों ने कह दिया यानी कि रिंकल एंड ग्रीन जो थे सीड वो रिसेसिव Traits हो गए थे। ये चीज क्लियर हो गया। एंड यहाँ पर मोनोहाइब्रिड क्रॉस से डिफरेंस क्या हुआ, ऑकरेंस ऑफ न्यू फिनोटाइप। यहाँ पे न्यू फिनोटाइप ऑकरेंस हो गया था, मैंने बताया था न्यू तरह के यहाँ पे हम लोग को सीड मिले थे, प्लांट मिले थे जिनके सीड अलग ही टाइप के थे, यानी कि पेरेंट में वैसा कोई कैरेक्टर ही नहीं था तभी वो कैरेक्टर आ गए थे F2 generation में, ठीक। So that genes for round and yellow seeds are inherited independently independent of each other. यहाँ पर इस एक्सपेरिमेंट के बेसिस पर हम लोग कह सकते हैं कि जो भी जो जीन होते हैं उनके जो जो वो उनके जो अलील होते हैं या फिर जीन जो होते हैं वो इनहेरिट करते हैं इंडिपेंडेंटली, ठीक। वो हम बताते हैं कैसे, यहाँ पर समझो, ठीक। ये जो हम लोग एक पेरेंट के सीड लिए थे वो राउंड था और येलो था, ठीक। लेकिन ये जो राउंड और येलो जो दो कैरेक्टर है, ऐसा नहीं है कि जब ये जाएंगे दोनों साथ ही जाएंगे, दोनों साथ ही जाएंगे, ऐसा नहीं है। ये राउंड जो है, राउंडनेस जो है, शेप, शेप का कैरेक्टर ये अलग जाएगा, और जो ये जो ये इसका जो राउंडनेस शेप जो कैरेक्टर ये अलग जाएगा, और साथ ही में जो इसका कलर ऑफ सीड है ये भी कैरेक्टर जो है अलग जाएगा। ये अलग गया था तभी ना, तभी ना हुआ था राउंड जो सीड था वो ग्रीन प्रोड्यूस हो गया था, तभी ना येलो जो सीड था वो रिंकल प्रोड्यूस हो गया था। ये कैरेक्टर अलग अलग गए थे तभी ना वहां पे नया कॉम्बिनेशन हम लोग को मिल गया। तो I hope आपको ये चीज क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर Dihybrid Cross खत्म होता है Mendel law on the basis of dihybrid cross experiment पर। अब देखो इस एक्सपेरिमेंट के बेसिस पे मेंडल साहब ने कुछ लॉ दिया था, चलिए उसको समझ लेते हैं। तो Mendel gives one law on the basis of his dihybrid cross experiment. वो लॉ का नाम क्या था? Law of independent assortment. ये Law of independent assortment क्या कहता है जी? तो जो ये कहता है allele of gene assort independently, एक जीन का जो अलील है वो एसॉर्ट करता है, जाता है independently and can thus appear in any combination in offspring. हम लोगों ने क्रॉस कराया था तो देख लिया था एक कैरेक्टर जो है दूसरे पे डिपेंड नहीं होता है, यानी कि ऐसा नहीं है जब भी ये राउंड और येलो जो है, यानी कि कलर ऑफ सीड जो है वो येलो और शेप ऑफ सीड राउंड, ये दोनों साथ जाएंगे, ये ऐसा नहीं है, ये दोनों अलग जाएंगे, ठीक। इसको मैं एक एग्जाम्पल से समझाऊं। For example a person may get The hair colour from his her father and eye colour from his her mother because both traits assort independently of each other. ये एक बेबी जो है मान लो वो जो है अपना आई का कलर अपने पापा से ले सकता है तो अपने हेयर का कलर जो है वो मदर से ले सकता है। ऐसा नहीं है कि ये जो आई और हेयर का कैरेक्टर जो है दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, ऐसा नहीं है, दोनों अलग अलग है। चाहे तो वो बेबी अपने पेरेंट्स से ले सकता है यानी कि फादर से ले सकता है या फिर अपने मदर से ले सकता है, जिसको वो कैरेक्टर, ठीक है। तो ये इससे हम लोग एक्सपेरिमेंट से कंक्लूड हो गया कि एक कैरेक्टर दूसरे कैरेक्टर पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। तो चलिए आई होप आपको यहाँ पर सारा चीज समझ में आ गया होगा, ठीक है। सो नेक्स्ट हम लोग का टॉपिक है how do these traits get expressed. अब तो हम लोगों ने ये चीज अच्छे से समझ लिया मेंडल साहब के एक्सपेरिमेंट पढ़ने के बाद कि आखिर किस बेसिस पे क्या रूल है इनहेरिटेंस का, कि कैसे ट्रांसफर होता है कैरेक्टर का पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग तक। अब ट्रांसफर तो हम लोगों ने पढ़ लिया कि हाँ इस तरह से ट्रांसफर होता है, जो डीएनए होता है उसके अंदर जीन होता है, वो जीन कैरेक्टर को लेके जाता है पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग तक ड्यूरिंग रिप्रोडक्शन। अब ये जाने के बाद ऑफस्प्रिंग में, मतलब कि मानो ये पेरेंट है, उसके आई का कलर जो है वो रेड है, ये एक जीन है। अब ये रिप्रोडक्शन किया तो उसके आई का कलर का जीन इस ऑफस्प्रिंग में आ गया। अब इस ऑफस्प्रिंग में ये जीन आया, ठीक। अब उसके बाद ये कैसे एक्सप्रेस होके इस आई का कलर रेड कर देता है, बेसिकली इस चीज को हम लोग समझेंगे। ये मैं एक एग्जांपल दिया हूं, मेनली हम लोग समझेंगे कि ये कैसे ट्रेट्स जो हैं ये एक्सप्रेस होते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर मैं कुछ लाइन आपको पढ़ा रहा हूँ, ये पहले भी लेक्चर में मैं पढ़ा चुका हूँ इसके पिछले वाले, लेकिन इसमें भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप लोग पढ़े हो तो ठीक है, थोड़ा सा दस सेकेंड पंद्रह सेकेंड का है और एक बार देख लो, ठीक है। तो every cell contains nucleus which have chromosome and they contains hereditary information. हम लोग जानते हैं सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है और उस न्यूक्लियस में क्रोमोसोम होता है और वही क्रोमोसोम जो होता है हेरिडेटरी इंफॉर्मेशन कैरी करता है, ठीक। क्रोमोसोम जो है वो पेयर में अकर होता है, क्रोमोसोम जो है वो पेयर में होता है, एक साथ दो होता है, ठीक। In offspring one comes from mother and one come from father. ये जो ऑफस्प्रिंग नया जो प्रोड्यूस होता है उसमें अगर सेक्सुअली प्रोड्यूस हो रहा है तो एक जो क्रोमोसोम है वो आता है पेरेंट से और दूसरा जो है वो आता है मतलब कि मदर से आता है और दूसरा जो होता है वो फादर से आता है। दोनों मिलके जब दो पेयर में आ जाते हैं तब वो पेयर में होता है, ठीक है। Chromosome are made of long coiled DNA molecules. हम लोग जानते हैं कि ये जो डीएनए है, देखो ये डायग्राम में ये जो क्रोमोसोम है इस ये लॉन्ग कॉइल्ड क्या होता है डीएनए मॉलिक्यूल से बना होता है, यानी कि लॉन्ग कॉइल जो डीएनए होता है वही आपस में कॉइल हो जाता है तो वही क्रोमोसोम हो जाता है, ठीक। उसके बाद आगे चलो देखते हैं, the DNA carries a code that instructs the cell about which kind of protein will it make. अब देखो ये जो डीएनए होता है वो कोड कैरी करता है जो कि इंस्ट्रक्शन देता है सेल को कि किस तरह का प्रोटीन बनाना है, ठीक है। ये चीज यहाँ पर हम लोग नया चीज समझे, देखो पहले से रिलेट करते चलना है, ठीक है। उसके बाद देखो Part of a DNA that is responsible for a trait called gene. हम लोग जानते हैं डीएनए का हर पार्ट जो है वहां पे डीएनए के हर एक पार्ट पे एक जीन होता है, ठीक, जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है किसी कैरेक्टर या किसी ट्रेट के लिए, ठीक है। There are many genes present in on the chromosome. अब ये एक क्रोमोसोम है, इस पे बहुत सारे जीन, जैसे यहाँ पर मान लो यहाँ से एक यहाँ तक जीन है तो ये एक जीन हो जाएगा, फिर यहाँ पे आगे और ये एक जीन हो जाएगा, तो यानी एक क्रोमोसोम पे बहुत सारे जीन होते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो which control the characteristic of an organism, और जो कि कैरेक्टरिस्टिक कंट्रोल करते हैं उस ऑर्गेनिज्म का। A gene is expressed in the form of proteins. अब ये जो जीन है बेसिकली कोड को ले जाता है पेरेंट से ऑफस्प्रिंग तक, और वो कोड क्या करते हैं, प्रोटीन बनाते हैं उस सेल में, ठीक। As cell duplicates they pass the genetic information to the new cell. अब देखो जब सेल डिवीजन होता है तो यही जो है कम मैंने बताया था डीएनए का रेप्लिकेशन होता है रिप्रोडक्शन में, और वो डीएनए जब रेप्लिकेट हो जाता है तो दोनों सेल में इक्वल अमाउंट में डीएनए चला जाता है, या फिर उसको अनदर लैंग्वेज में आप लोग कह सकते हो कि क्रोमोसोम चला जाता है, ठीक है। ड्यूरिंग रिप्रोडक्शन ये हम लोग जानते हैं पेरेंट से ऑफस्प्रिंग तक चला जाता है, ठीक है। चलो हम लोग आगे देखते हैं इसको और डिटेल में। But genes do not perform the actual work. अब लेकिन देखो ये जो जीन है एक्चुअल वर्क परफॉर्म नहीं करता है। मैंने पहले भी बताया ये जो जीन जो होता है सिर्फ इंस्ट्रक्शन बुक होता है फॉर मेकिंग प्रोटीन। इसके पास कोड होता है, इसके पास समझो रेसिपी होता है कि किस तरह का प्रोटीन उस सेल में बनाना है, ठीक है। Does proteins perform the actual chemical reaction in our body. और वही जो प्रोटीन जब बनता है तो वो केमिकल रिएक्शन करते हैं हम लोग के बॉडी में। It is this protein which carry out the actual function of the performing different function and controlling various characteristic. और ये जो प्रोटीन ही है जो है डिफरेंट काइंड का कोड आता है और उस काइंड उस कोड के अकॉर्डिंग प्रोटीन बनता है, और एक्चुअली में ये प्रोटीन ही जो है वेरियस कैरेक्टरिस्टिक जो होते हैं उसको कंट्रोल करता है। So genes produce the proteins which turn into control the characteristics और टर्न। यानी कि हम लोग ये चीज समझ गए, जो जीन्स होते हैं वो उनके पास कोड होता है, वो प्रोटीन को प्रोड्यूस करते हैं और वही जो प्रोटीन है वो कंट्रोल करता है कैरेक्टरिस्टिक को। देखो यहाँ पर मैं एक एग्जांपल के थ्रू आपको सारा मक्खन क्लियर, क्रिस्टल क्लियर एकदम कॉन्सेप्ट कर देता हूँ, ठीक है। Let us take example of tallness as a characteristic. यहाँ पर हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं कि टॉलनेस जो है एक कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक। We know that plant have hormone can that can trigger the growth. हम लोग जानते हैं कि प्लांट के पास हार्मोन होता है और वही रिस्पॉन्सिबल होता है उस प्लांट के ग्रोथ के लिए, ठीक। Thus plant height depend on the amount of particular plant hormone. और वो जो अब यहाँ से हम लोग ये चीज कह सकते हैं कि उस प्लांट के अंदर जितना अमाउंट में हार्मोन होगा उतना ही प्लांट का हाइट होगा, यानी कि हाइट डिपेंड करेगा उसके अमाउंट पर प्लांट के हार्मोन के। The amount of plant hormone made will depend on the efficiency of process of making it. और ये जो अमाउंट जो है प्लांट में कितना अमाउंट में हार्मोन प्रोड्यूस होगा वो उस पर डिपेंड करता है उसके एफिशिएंसी पे कि प्लांट के कि कितना वो बना पाएगा वो हार्मोन, ठीक है। कंसीडर, अब देखो यहाँ पे consider now a protein that is important for this process. अब हम लोग कंसीडर करेंगे कि उसके लिए एक प्रोटीन चाहिए उस हार्मोन को बनाने के लिए, ठीक है। If the protein work efficiently, अगर उस प्लांट में अगर वो प्रोटीन अच्छे से बनता है, इफिशियंटली बनता है, तो a lot of plant hormone will be made, ठीक। और उस प्लांट में क्या होगा, अगर प्रोटीन बनता है अच्छे से तो क्या होगा, वो हार्मोन बनेगा और वो हार्मोन अच्छा से बनेगा, यानी कि जो प्लांट है वो टॉल हो जाएगा, ठीक है। If the gene for the that protein has an alteration, और वो प्रोटीन को जो जीन बनाता है, जो कि प्रोटीन हेल्प करता है प्लांट हार्मोन को बनाने के लिए, जिसके वजह से हाइट बड़ा हो गया था, अब मान लो वो जीन जो है उसमें कुछ अल्टर है तो प्रोटीन बनेगा नहीं सही तरीका से, जो प्रोटीन लेस इफिशियंट होगा तो वो प्लांट जो है उस, उसके अंदर अमाउंट जो है वो प्लांट हार्मोन का वो भी कम बनेगा, और वो कम बनेगा तो प्लांट क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। Thus gene control the characteristic और Traits. बेसिकली आपको इस एग्जांपल से I hope clear सारा चीज हो गया होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं। सो Activity 9.1, चलिए देखते हैं इस एक्टिविटी में हम लोग को क्या एक्सपेरिमेंट करना है। देखो पहली बात, ये एक्टिविटी आप लोग को खुद से करना है। मैं यहाँ पे समझा देता हूँ कैसे करना है, क्योंकि आपका डेटा मेरा डेटा अलग होगा और हम तो आपको पढ़ा रहे हैं, मेरा तो अब स्कूल लाइफ भी खत्म है, तो बेसिकली ये आप, आपको एक्सपेरिमेंट जो है अपने क्लासरूम में परफॉर्म करना है, ठीक है। ऐसे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है ये, इस तरह का एक्टिविटी एग्जाम में आने का बहुत कम चांस है, ठीक है। लेकिन तब भी एक्टिविटी दिया हुआ है एनसीईआरटी में तो समझ लेना चाहिए हम लोग को, ठीक। इसमें क्या करना है हम लोग को, क्या करना है, observe the ear lobes of the all students in the class. आपको सारे स्टूडेंट के ईयर लोब को ऑब्जर्व करना है, अपने आपके क्लास में जितने भी स्टूडेंट हैं उनके ईयर लोब को अटैच करना है। देखो ईयर लोब, ये ईयर का जो नीचे वाला पार्ट होता है ये ये इसको हम लोग बोलते हैं इस फिगर में ये, इसको हम लोग बोलते हैं ईयर लोब, सब कोई जानते हैं, ठीक। उसके बाद हम लोग को क्या करना है, prepare a list of a student having free और अटैच्ड ईयर लोब। आप लोग को क्या करना है, एक लिस्ट बना लेना है। जैसे एक क्लासरूम है उसका हम लोगों ने लिस्ट ऐसे बना लिया है, उसमें डिवाइडेशन कर देंगे। एक साइड वैसे स्टूडेंट का नाम लिखेंगे जिनका ईयर लोब जो है वो फ्री है, और एक साइड वैसे स्टूडेंट का नाम लिखेंगे जिनका ईयर लोब जो है वो अटैच्ड है। अटैच ईयर लोब वाले ऐसे होंगे और डिटैच ईयर लोब वाले ऐसे होंगे। उसके बाद हम लोग को क्या करना है, calculate the percentage of the students having each, ठीक। अब हम लोग को ये क्लास में जितने भी स्टूडेंट हैं उनमें हम लोग को परसेंटेज निकाल लेना है कि कितने परसेंट जो स्टूडेंट है उनका ईयर लोब जो है वो फ्री है, ठीक है, और कितने परसेंट जो स्टूडेंट है उनका ईयर लोब अटैच्ड है।
मतलब कि अटैच है, ठीक है। ये आप लोग अपने से कर लेना अपने क्लासरूम में, आपके करने वाला एक्सपेरिमेंट है। उसके बाद find out about the ear lobes of the parents of each student in the class. उसके बाद क्या करना है, आपको उनके पेरेंट को भी जाके देखना है उनका ईयर लोब कैसा है। बस जनरली आपको देखना है और उसको कोरिलेट करना है ईयर लोब से उनके स्टूडेंट और आपका जो क्लास का स्टूडेंट है उससे और उनके पेरेंट्स में कोरिलेट करना है उनके पेरेंट्स से। बस कुछ नहीं, ये आपको कुछ नहीं करना है। बेसिकली आपको यहाँ पे ये डेटा बना लेना है और डेटा में आपको परसेंटेज निकाल लेना है कि कितने परसेंट जो है फ्री ईयर लोब वाले हैं, कितने परसेंट जो है वो अटैच ईयर लोब वाले हैं, ठीक है। उसके बाद based on this evidence suggest a possible rule for inheritance of ear lobe. तो आप लोग इसके बेसिस पे आपको बताना है कि कैसा मतलब इनहेरिटेंस यहाँ पर दिख रहा है ईयर लोब का। देखो तो आप लोग क्या पाओगे, जब आप लोग परसेंटेज निकाल लोगे ना तो आप लोग देखोगे कि सत्तर परसेंट जो परसेंट जो स्टूडेंट हैं उनका जो ईयर लोब था वो फ्री था, यानी कि इस तरह का था, और थर्टी परसेंट ओनली जो स्टूडेंट हैं उनका ईयर लोब जो था वो अटैच था, ठीक है। तो बेसिकली यही आप लोग ऑब्जर्वेशन पाओगे और इसके बेसिस पर रूल ऑफ इनहेरिटेंस की बात की जाए तो यहाँ पर जो क्या होगा, ये जो फ्री ईयर लोब है ये डोमिनेंट कैरेक्टर हो जाएगा और ये रेसेसिव क्योंकि ये कम दिख रहा है और ये ज्यादा दिख रहा है, ठीक है। तो I hope आपको ये एक्टिविटी अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग अब इसका ऑब्जर्वेशन तो आप लोग अपने से लिख लेना कॉपी में अपना एक्सपेरिमेंट करके। चलिए हम लोग दूसरा एक्टिविटी को देखते हैं। सो नेक्स्ट हम लोग का एक्टिविटी है एक्टिविटी 9.2। चलिए इसमें देखते हैं हम लोग को क्या करने के लिए एक्टिव, एक्टिविटी बोल रहा है, ठीक। तो इसमें हम लोग को एक्सपेरिमेंट में क्या करना है, इन फिगर 9.3 NCERT का जब आप लोग टेक्स्ट बुक देखोगे तो मोनो हाइब्रिड जो हम लोगों ने क्रॉस कराया था उसके कितने जो जीनोटाइप का रेशियो आया था और कितना फिनोटाइप का रेशियो आया था वही वहां पे उस फिगर में दिया हुआ है, ठीक है। तो what experiment would we do to confirm F2 generation did in fact 1 ratio 2 ratio 1 ratio of capital T capital T capital T small t small t small t trait in combination। देखो ये जो एक्टिविटी का लैंग्वेज है NCERT में टफ है, इसको मत समझो, मैं समझाता हूँ इजी लैंग्वेज में ये एक्टिविटी में क्या करने के लिए हम लोग को बोल रहा है, ठीक है। तो in simple words activity 9.2 ask us to conduct an experiment to prove that in monohybrid cross the genotypic ratio in F2 generation is 1 ratio 2 ratio 1। यानी कि हम लोग को प्रूफ करना है कि जो F2 generation में जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुए थे, जो प्लांट प्रोड्यूस हुए थे, उनका जेनोटिपिक रेशियो 1 था, two one ratio two ratio one था, यानी कि कैपिटल कैपिटल टी के प्लांट 1 थे और कैपिटल टी स्मॉल टी के प्लांट 2 प्रोड्यूस हुए थे और कैप, और स्मॉल टी स्मॉल टी के जो प्लांट थे वो वन प्रोड्यूस हुए थे। तो ये हम लोग को प्रूफ करना है। तो इसको हम लोग प्रूफ करने के लिए प्रोसीजर क्या करेंगे, देखो मोनोहाइब्रिड क्रॉस में बात की जाए फिनोटिपिक रेशियो की, तो तीन जो थे वो टॉल हुए थे और वन जो थे वो ड्वार्फ हुए थे, यानी कि शॉर्ट हुए थे। तो थ्री रेशियो वन था फिनोटिपिक रेशियो। और जीनोटिपिक रेशियो की बात की जाए तो one ratio two ratio one था, यानी कि वन जो था capital T capital T plant था और दो जो था वो capital T small T plant produce हुआ था और एक जो प्लांट था वो small T small T produce हुआ था। अब इसी चीज को हम लोग को प्रूफ करना है। तो प्रूफ करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखो पहला चीज ये जो फिनोटिपिक रेशियो जो है ये हम लोग तो आसानी से यहाँ पर देख ले रहे हैं क्योंकि हम लोग को वो दिख जाता है, बट हम लोग जीनोटाइप को कंफर्म तो नहीं कर सकते हैं फिनोटाइप के बेसिस पे। तो इसके लिए हम लोग को क्या करना होगा, so we know the genotypic ratio, we cross the F two generation with pure recessive variety. हम लोग को अगर जानना है कि ये जो था एक एक ये जो ऑप्शन प्रोड्यूस हुए थे एफ टू जनरेशन में वो कैपिटल टी कैपिटल टी है, मतलब कि एक प्रोड्यूस हुआ था, तो उसको हम लोग प्योर रिसेसिव वैरायटी यानी कि स्मॉल टी स्मॉल टी से ये कैपिटल टी कैपिटल टी को क्रॉस कर देंगे तो हम लोग को पता चल जाएगा। ठीक है, अब कैसे पता चलेगा मैं आगे बताता हूँ। और इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं टेस्ट क्रॉस, यानी कि जब हम लोग किसी भी जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुआ है उसको हम लोग रिसेस प्योर रिसेसिव वेराइटी से क्रॉस कराते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं टेस्ट क्रॉस। और ये टेस्ट क्रॉस आप लोग को नाम ही से दिख रहा होगा कि इससे हम लोग टेस्ट करते हैं कोई भी जीनोटाइप को। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे इसको टेस्ट करते हैं और प्रूफ कर देते हैं। सो, देखो ये हम लोगों ने जो मेंडल साहब का मोनो हाइब्रिड क्रॉस था वही मैंने यहाँ पर ये आपको एक बार क्रॉस यहाँ पे डाल दिया हूँ, जिससे आप लोग एक बार रिकॉल भी कर लो। देखो अब चलो यहाँ पर हम लोग टेस्ट क्रॉस परफॉर्म करते हैं। ठीक, तो हम लोग का एक जो प्लांट प्रोड्यूस हुआ था उसका जीनोटाइप था क्या था, कैपिटल टी कैपिटल टी, उसको क्रॉस करा दिए स्मॉल टी स्मॉल टी से, तो इससे क्या गैमिट आएगा, दोनों कैपिटल टी है तो एक कैपिटल टी गैमिट में आ जाएगा, या तो ये आए या तो ये आए। उसी तरह यहाँ पर दोनों ही जो है स्मॉल टी स्मॉल टी है तो एक गैमिट में आएगा स्मॉल टी। तो यहाँ पर जो ऑफस्प्रिंग इनका क्रॉसिंग होगा तो ऑफस्प्रिंग क्या प्रोड्यूस होगा, कैपिटल टी स्मॉल टी। यहाँ पे कितने नंबर ऑफ ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुए, वन। इसका अगर हम लोग फिनोटाइप देखें तो क्या होगा, ये टॉल हम लोग को दिखेगा क्योंकि टॉलनेस जो था डोमिनेंट कैरेक्टर था। वही दूसरा हम लोग देखा जाए कैपिटल टी और स्मॉल टी के यहाँ दो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुए थे, इनको जब क्रॉस कराया जाएगा तो देखो यहाँ पर क्या है कैपिटल टी और स्मॉल टी, तो यहाँ दो गैमिट का पॉसिबिलिटी, एक गैमिट में मान लो कैपिटल टी फ्लो हुआ तो एक बार और पॉसिबिलिटी ये भी है कि गैमिट में कभी स्मॉल टी भी फ्लो हो जाए, लेकिन यहाँ पर दोनों ही स्मॉल टी हैं तो यहाँ पर एक ही स्मॉल टी फ्लो होगा, कितना भी गैमिट बने एक ही कोई आएगा और वो स्मॉल टी ही होगा। तो यहाँ पर क्रॉसिंग कराया जाए तो एक बार में जो ये कैपिटल टी जो है स्मॉल टी के साथ जाएगा तो capital T small T offspring produce होगा, और दोनों ये या फिर ये भी पॉसिबिलिटी है कि ये जो स्मॉल टी है स्मॉल टी के साथ जाके स्मॉल टी स्मॉल टी का ऑफस्प्रिंग एक बना ले। ठीक, तो यहाँ पर क्या हुआ, दो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुआ। ठीक, एक जो था वो कैपिटल टी स्मॉल टी था, इसका अगर हम लोग फिनोटाइप देखें तो ये क्या होगा, टॉल होगा। और दूसरा इसमें ये भी ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुआ स्मॉल टी स्मॉल टी, और इसका जो हम लोग देखेंगे फिनोटाइप तो ये क्या हो जाएगा, ड्वार्फ, जो कि शो करता है। यहाँ पर अगर ये प्योर होता है, ये प्योर, ये तो इसका हम लोग फिनोटाइप देखें तो ये प्योर टॉल है। अगर ये प्योर होता है, यहाँ पे दोनों अगर प्योर, प्योर का मतलब दोनों कैपिटल टी कैपिटल टी होता है, तो यहाँ पर तो सिर्फ ऑफस्प्रिंग एक ही प्रोड्यूस होता है। यानी कि ये चीज क्लियर हो गया इस टेस्ट क्रॉस से कि इसके अंदर एक स्मॉल टी भी प्रेजेंट था जो कि गैमिट बना तो वहां पे वो सेग्रीगेट कर गया और यहाँ पे नेक्स्ट जनरेशन में अपने आप को एक्सप्रेस कर दिया। ये चीज प्रूफ हो गया। सेम इसमें भी वो चीज प्रूफ हो जाएगा। और वही तीसरा जो हम लोग का जो चौथा प्लांट प्रोड्यूस हुआ था वो था क्या, स्मॉल टी स्मॉल टी। इसको जब स्मॉल टी स्मॉल टी से क्रॉस बनाएंगे तो इसमें भी गैमिट इसका बनेगा स्मॉल टी, इसका गैमिट बनेगा स्मॉल टी। क्रॉस होने के बाद ऑफस्प्रिंग जो प्रोड्यूस होगा स्मॉल टी स्मॉल टी का, जो कि जीनोटाइप उसको फिनोटाइप देखा जाए तो वो क्या होगा, ड्वार्फ होगा, स्मॉल होगा, ठीक। तो बेसिकली यहाँ पर हम लोग ऑब्जर्वेशन में यही देखेंगे कि जो प्योर वेराइटी गिव जो था वो क्या हुआ था, एक फिनोटाइप दिया, लेकिन इम्प्योर जो वेराइटी था वो दो फिनोटाइप दिया। इसके बेसिस पे हम लोग कंफर्म हो गए कि यहाँ पर कुछ ना कुछ इसके साथ ये हम जो, जो हम लोग देख रहे थे कि टॉल है उसके अंदर वो ऐसा भी अलील प्रेजेंट था, स्मॉल टी भी प्रेजेंट था। जब गैमिट बना और जब उसको हम लोग प्योर जो है रे, रिसेसिव से वेराइटी से हम लोगों ने क्रॉस कराया तो वो अपने को एक्सप्रेस कर दिया जब वो यहाँ पर होमोजाइगस कंडीशन में आया तो, ठीक। तो बेसिकली यहाँ पर ये चीज प्रूफ हो गया। चलिए I hope आपको ये एक्टिविटी अच्छे से समझ में आया होगा। सो नेक्स्ट हम लोग का टॉपिक है Sex Determination. आखिर ये क्या होता है, चलिए इसको हम लोग समझ लेते हैं। We have discussed the idea that two sexes participating in sexual reproduction. अभी तक हम लोग ये चीज बार बार पढ़े आ रहे हैं कि जब भी सेक्सुअली रिप्रोडक्शन की बात हो, यानी कि कोई भी ऑर्गेनिज्म अपना रिप्रोडक्शन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से करता है तो वहां पे दो पेरेंट की नीड पड़ती है। पहला जो पेरेंट होता है उसका जेंडर या सेक्स जो होता है वो मेल, और दूसरा जो पेरेंट होता है वो फीमेल होती है, ठीक है। अब बताओ ये कैसे हम लोग डिसाइड करते हैं या फिर कैसे कोई ऑफस्प्रिंग जो है वो मेल होता है और फीमेल होता है, ठीक। तो बेसिकली डिटर्मिनेशन ऑफ सेक्स और जेंडर यानी कि मेल और female of an offspring is known as sex determination. यानी कि जब भी हम लोग किसी भी ऑफस्प्रिंग का जेंडर, सेक्स या फिर वो मेल है कि फीमेल है, जब हम लोग डिटरमाइन करते हैं तो उसी को हम लोग बोलते हैं Sex Determination, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। अब चलो समझते हैं इसके बारे में अच्छे से डिटेल में, ठीक, कि आखिर हम लोग कैसे Sex Determination होता है किसी भी ऑफस्प्रिंग का, ठीक। तो how is the sex of a new newborn individual determined, यानी कि यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि आखिर कैसे न्यू बॉर्न जो बेबी होता है या न्यू बॉर्न जो ऑफस्प्रिंग होता है उसका सेक्स कैसे डिटरमाइंड किया जाता है, ठीक, या फिर कैसे डिटरमाइंड होता है। तो देखो different species use Very different strategies for this. Different different जो स्पेसीज होते हैं डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटजीज यूज करते हैं या डिफरेंट डिफरेंट मेथड यूज करते हैं इसको अचीव करने के लिए, ठीक है। In some animals the temperature at which fertilized egg are kept determines whether the animal developing in the egg will be male और फीमेल। यानी कि कुछ एनिमल्स की बात की जाए तो उसमें उनका जो एग जिस टेम्परेचर पे फर्टिलाइज होकर रखा रह जाता है, रखा रहता है, वो टेम्परेचर उस टाइम का टेम्परेचर डिसाइड करता है कि उस एग के अंदर जो डेवलप हो रहा है ऑफस्प्रिंग या एनिमल या प्रोजनी जो भी आप उसको बोल लो, डेवलप हो रहा है उसके एग के अंदर, वो मेल होगा कि फीमेल होगा। यानी कि एग जिस टेम्परेचर पे है उस टेम्परेचर के अकॉर्डिंग उसके अंदर का जो एनिमल है या ऑफस्प्रिंग है या ऑर्गेनिज्म है उसका सेक्स डिटरमाइंड होता है टेम्परेचर पे। वही बात की जाए in other animals such as snail can change sex indicating that sex is not genetically determined. अगर अदर एनिमल्स की बात की जाए जैसे स्नेल में, तो वो अपना सेक्स चेंज कर सकता है, या तो वो मेल रह सकता है या तो वो फीमेल रह सकता है, जो कि इशारा करता है कि ये जो जेंडर है या सेक्स है ये जेनेटिकली डिटरमाइंड नहीं है। इसका मतलब क्या है जी, जेनेटिकली डिटरमाइंड नहीं है, यानी कि ये कैरेक्टरिस्टिक जो है सेक्स का ये उसके पेरेंट्स से डिटरमाइंड होके नहीं आ रहा है। अगर डिटरमाइंड होके आता, पेरेंट्स से फ्लो होके आता तो वो चेंज नहीं कर पाता, लेकिन यहाँ पे चेंज कर ले रहा है, ठीक। वही भी बात की जाए, however in human beings the sex of individual और gender of individual is largely genetically determined. वही ह्यूमन बींग्स की बात की जाए तो ये जेंडर जो है कि यानी कि ये जो ह्यूमन बेबी है वो प्रोड्यूस हो रहा है तो वो मेल होगा कि फीमेल होगा, ये जेनेटिकली ऑलरेडी डिटरमाइंड होता है, ठीक है। तो I hope आपको ये सारा चीज समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट, आखिर इस ये जो हम लोग का नेक्स्ट टर्म है हम लोग यही पढ़ने वाले हैं कि Sex Determination जो है ह्यूमन बींग्स में कैसे होता है, उसी को डिटेल में हम लोग को पढ़ना है। So sex determination in human beings, आखिर ये ह्यूमन बींग्स में जो है Sex Determination कैसे होता है, ठीक। तो देखो ह्यूमन बींग्स में जो है सेक्स ऑफ इंडिविजुअल जो है वो जेनेटिकली डिटरमाइंड होता है, यानी कि जेनेटिकली डिटरमाइंड होता है कि जो ऑफस्प्रिंग है वो मेल होगा कि फीमेल होगा, ठीक है। ये चीज हम लोग का यहाँ पर ये चीज समझ में आता है। ऑल अब देखो यहाँ पर हम लोग को सीखना है कि कैसे Sex Determination होता है ह्यूमन बींग्स में। देखो जितने भी ह्यूमन बींग्स में जो सेल होता है उसके अंदर 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। मान लो ये आपके पास ह्यूमन बींग का ये सेल है, इसके अंदर 23 पेयर में क्रोमोसोम होते हैं और नंबर की बात की जाए तो एक सेल में 46 जो है क्रोमोसोम होते हैं, ठीक है, और पेयर में 23 होते हैं। Out of these 22 chromosome pair are called autosomes, और ये जो ऑटोसोम होते हैं वो डिसाइड करते हैं जनरल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इंडिविजुअल। अब देखो इस 23 में से क्या हुआ, 22 जो होते हैं, यानी कि एक और ये सेल बना लो, इसमें जो 22 होते हैं वो ऑटोसोम्स होते हैं, जो कि नॉर्मल जो है क्या करते हैं, कैरेक्टर को डिसाइड करते हैं। नॉर्मल कैरेक्टर क्या है, आई का कलर, हेयर का कलर, ड्वार्फनेस, हम लोग जो ऑफस्प्रिंग है वो टॉल होगा कि शॉर्ट होगा, उसके आई का कलर क्या होगा, उसके स्किन का कलर क्या होगा, ये चीज़ डिटरमाइन करते हैं। और वही जो एक आखिरी पेयर जो होता है, जो आखिरी पेयर होता है लास्ट क्रोमोजोम, उसको हम लोग सेक्स क्रोमोजोम कहते हैं। और यही जो पेयर होता है सेक्स क्रोमोजोम का, यही हेल्प करता है उस ऑफस्प्रिंग का जेंडर डिसाइड करने में, ठीक है। अब देखो अगर वोमेन होगा, अगर कोई भी वोमेन है तो उस वोमेन के अंदर जो सेक्स क्रोमोजोम है, यानी सेक्स क्रोमोजोम का जो पेयर है उसके बोथ जो पेयर, यानी कि हर एक पेयर के अंदर क्या होगा, दो क्रोमो, एक पेयर है तो उसके दो क्रोमोजोम होंगे, तो दोनों क्रोमोजोम जो है वो वोमेन में एक्स होता है। और वही मेल में बात की जाए तो मिसमैच पेयर में होता है सेक्स क्रोमोजोम मेल में, एक एक्स होता है और दूसरा वाई होता है। देखो यहाँ पर मैं एक क्लियर चीज कर देता हूँ, ये मान लो हम लोग का ये एक मेल का सेल है, ठीक। मेल के सेल के अंदर, मेल के सेल के अंदर क्या होता है, 46 हम लोग जान गए टोटल नंबर ऑफ क्रोमोजोम होते हैं, तो 46 में अब मान लो इसमें जैसे पेयर की बात की जाए तो 23 पेयर्स में होते हैं। अब 22 जो होते हैं ऑटोजोम्स होते हैं पेयर, और नंबर की बात की जाए तो 44 जो हो जाएंगे वो ऑटोजोम्स क्रोमोजोम हो जाएंगे, जो कि नॉर्मल कलेक्टर डिसाइड कर रहे हैं। और एक पेयर जो है वो क्या कर रहा है, क्या डिसाइड कर रहा है, सेक्स डिसाइड कर रहा है कि वो इंडिविजुअल का सेक्स क्या होगा, ठीक। तो एक्स और एक्स होगा तो वो जो ये जो सेल ये जो ये है ये मेल हो जाएगा। और वही दूसरा देखा जाए तो 44 तो ऑटोजोम्स डाल दो और एक एक्स हो और एक वाई हो, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, फीमेल हो जाएगा। यानी कि यहाँ देखो 44 और 2 ये 46 हो गए तो 46 हो गए, और यहाँ पर भी देखो 44 और ये दोनों मिलके 46 हो गए। यानी कि मेल में जो सेक्स क्रोमोजोम होता है वो एक्स एंड वाई होता है, और वही फीमेल में एक्स एंड एक्स होता है, ठीक है। तो ये चीज हो गया क्लियर। अब इसको मैं क्लियर करता हूं और एक और चीज आपको यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूं, ठीक है। देखो इन फीमेल एग और ओवम रिसीव एक क्रोमोजोम ड्यूरिंग गैमेट फॉर्मेशन। अब देखो हम लोग जानते हैं जब भी गैमेट बनता है तो वहां पे जेनेटिक मटेरियल हाफ हो जाता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आधा जो जेनेटिक मटेरियल है वो मेल से यानी कि मेल से आता है और आधा जो है फीमेल से आता है। फिफ्टी फिफ्टी मिलके हंड्रेड परसेंट जो है ऑफस्प्रिंग में बन जाता है, ठीक। अब देखो इसको मैं और अच्छे से एक चीज समझा दूं यहाँ पर, जो मेल जो फीमेल की बात की जाए हम लोग तो फीमेल में जो होता है फीमेल गैमेट का क्या नाम होता है, एग, ठीक। अब इस एग में जो है फिफ्टी परसेंट हम लोग को क्रोमोजोम लाना है, ठीक। तो वहां पर 23 जो थे पेयर में थे और नंबर में 46 थे, और उस 46 में जो है क्या हो जाएगा, जो 22 पेयर जो था वो क्या था, ऑटोजोम था। 22 यानी कि नंबर की बात की जाए तो 44 क्रोमोजोम जो थे वो क्या थे, ऑटोजोम थे, तो 44 का आधा आएगा तो 22 जो आएगा, 22 जो आएगा क्रोमोजोम वो होगा नॉर्मल ऑटोजोम्स। और इस अब देखो ये अब सेक्स क्रोमोजोम में डिवाइडेशन की बात की जाए तो वोमेन है तो एक्स एक्स है, तो यानी ये एक्स आ जाएगा तो ये 23 हो जाएगा, या फिर ये एक्स आ जाएगा तो ये 23 हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर सिंपल सी बात की जाए तो एक सेल में एक्स ही जाता है क्रोमोजोम, ठीक। In females Egg receive X chromosome during gamete formation, ये चीज clear. But in male half of the sperm receive X chromosome and half of the sperm receive Y chromosome during gamete formation. वही अगर मेल की बात की जाए तो मेल के अंदर नंबर ऑफ स्पर्म प्रोड्यूस होते हैं जो कि मेल गैमेट होते हैं। अब उसमें 50% जो होते हैं स्पर्म उनके जो गैमेट में है एक्स आता है और 50% जो स्पर्म होते हैं उनके उनके मतलब स्पर्म में जो है वाई क्रोमोसोम आता है। ठीक, अब देखो यहाँ पर कितना इंटरेस्टिंग चीज हो गया। 50% स्पर्म में जो है एक्स क्रोमोसोम है, 50% जो जो स्पर्म है उसमें वाई क्रोमोसोम है। ठीक, अब देखो क्या होता है, ये अगर वाई आके एक्स से फ्यूज कर गया ये एग से, तो क्या होगा, एक्स और ये वाई मिलके क्या हो जाएंगे, ये जो इंडिविजुअल ये जो जाइगोट होगा इसके अंदर क्या हो जाएंगे क्रोमोसोम एक्स एंड वाई, जो कि फर्दर डेवलप होके क्या चीज में बदल जाएगा, आप बताओ क्या चीज में बदल जाएगा, एक्स वाई किस में होता है, मेल में, तो ये बेबी जो होगा वो मेल होगा। वही ये एक्स वाला आके इस एक्स से फ्यूज कर देता है, तो एग में तो ऑलरेडी एक्स था और ये एक्स आके एक्स एक्स हो जाएगा, तो वो जाइगोट जो है फर्दर डेवलप होगा, तो क्या चीज में हो जाएगा चेंज, जो है गर्ल चाइल्ड में चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह सेम Sex Determination होता है ह्यूमन बींग्स में। तो I hope आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो देखो यही चीज मैंने जो उधर समझाया, during the time of fertilization the egg cell may be fertilized by sperm carrying X chromosome. अगर वो जो एग है उसके अंदर एक्स है, ठीक है, अब उसको वैसा स्पर्म आके फर्टिलाइज कर देता है जिसके अंदर एक्स क्रोमोसोम है, तो एक्स एक्स मिल जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, वो जाइगोट टू एक्स हो जाएगा और वो जो जाइगोट है वो डेवलप होके फीमेल चाइल्ड में बदल जाएगा। वही अदर हैंड देखा जाए तो एक जो है उसको अगर फर्टिलाइज करता है वैसा स्पर्म जो वाई क्रोमोसोम को कैरी करता है, तो जाइगोट के अंदर क्या हो जाएगा, एक एक्स एंड एक वाई हो जाएगा, जिसके वजह से क्या होगा, वो डेवलप हो जाएगा मेल चाइल्ड में। ठीक है, therefore the sex of offspring in human is determined by the chromosome the sperm is carrying. यानी कि अगर ह्यूमन बींग्स में बेसिकली बात की जाए कि कैसे सेक्स डिटरमाइन करता है, किस पे डिपेंड करता है, तो वो स्पर्म पे डिपेंड करता है, कौन सा स्पर्म जो है उस एग को आके फ्यूज करता है। ठीक, Thus the sex of a children will be determined by what they inherit from their parent, not mother. यानी कि सेक्स जो चिल्ड्रन का है वो डिटरमाइंड होता है कि उसका पेरेंट क्या इनहेरिट कर रहा है। उसका स्पर्म जो है एक्स वाला आके फ्यूज कर लेगा एग से, तो क्या हो जाएगा, वो बन जाएगी गर्ल, वो डेवलप होके। और वही स्पर्म अगर वाई ये वाई वाला स्पर्म आके फ्यूज करता है एक्स से, तो वो जो जाइगोट है वो फर्दर डेवलप हो जाएगा मेल में। ठीक है, तो I hope आपको Sex Determination अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए तो पूरा वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you so much. हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट lecture में। और यहाँ पर ये Heredity पूरा खत्म। अब हम लोग नेक्स्ट lecture से आपको अगर मन होगा तो नॉलेज के लिए आप लोग एवोल्यूशन वाला पार्ट lecture देखना, नहीं तो कोई बात नहीं है। ठीक है, तो चलिए बाय बाय।
सो, अगर से आपको ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और साथ ही मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा कि इस लेक्चर का आपको कौन सा पार्ट सबसे अच्छा लगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से मिल जाए। तो चलिए बाय बाय, हम लोग अब मिलते हैं नए लेक्चर में एक नया टॉपिक के साथ।